नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा बारहवीं का अध्याय तीन आव्यूह आगे पढ़ेंगे। यह हमारा चौथा सत्र है और अंतिम सत्र भी। आइए याद करें पिछले सत्र में हमने क्या-क्या पढ़ा। पिछले सत्र में हमने आव्यूहों का गुणन, आव्यूहों के गुणन के कुछ गुणधर्म और इन पर आधारित प्रश्न देखे। इस सत्र में हम आव्यूहों का परिवर्त, आव्यूहों के परिवर्त के गुणधर्म, सममित तथा विषम सममित आव्यूह, आव्यूह पर प्रारंभिक संक्रिया एवं व्युत्क्रमणीय आव्यूह पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आइए पढ़ें कि हमारा आव्यूह का परिवर्त क्या होता है। आव्यूह का परिवर्त, इसे हम अंग्रेजी में ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिसेस भी कहते हैं। इसकी परिभाषा हमें क्या बतला रही है, देखेंगे। यदि हमारे पास कोई आव्यूह है एम बाई एन कोटि का, तो ए की पंक्तियों तथा स्तंभों का परस्पर जब हम विनिमय करेंगे तो हमें एक नया आव्यूह प्राप्त होता है और वह आव्यूह आव्यूह का परिवर्त कहलाता है। उदाहरण के तौर पर आप देखेंगे ए बराबर में ये हमारा आव्यूह है, कितनी कोटि का, तीन बाय दो कोटि का। अगर हम इसके पंक्तियां और जो स्तंभ हैं वो हम क्या कर दें, बदल दें, यानी इनका परस्पर विनिमय कर दें, तो हमें एक नया आव्यूह प्राप्त होगा। और वो क्या प्राप्त हो रहा है, आव्यूह का परिवर्त। ध्यान देंगे, जो आव्यूह का परिवर्त है हम उसे इस प्रकार निरूपित करते हैं, ए डैश या फिर ए टी। ठीक, ए का परिवर्त के अवयव क्या मिले देखेंगे। जो ए की पहली पंक्ति है वह ए परिवर्त की यानी ए टी की पहला स्तंभ बन जाएगा। जो दूसरी पंक्ति है वह दूसरा स्तंभ, जो तीसरी पंक्ति है ए टी का तीसरा स्तंभ। ठीक, तो ए टी यानी ए का परिवर्त आव्यूह हमें कितनी कोटि का मिला, हमें कोटि मिली दो बाय तीन। ठीक, आगे देखेंगे, यदि ए हमारा एम बाय एन कोटि का है तो इसका जो परिवर्त होता है वह कितनी कोटि का होगा, एन बाय एम। ये हम उदाहरण देख चुके हैं। एक और उदाहरण लेके समझेंगे। यदि मैं आपको एक आव्यूह दूं एक, वर्गमूल तीन और दो, ठीक, इसका परिवर्त क्या होगा और इसकी कोटि कितनी होगी? ये हमारा क्या है? एक स्तंभ आव्यूह, तो इसका परिवर्त एक पंक्ति आव्यूह होगा। इसकी कोटि कितनी? कोटि है हमारी तीन बाई एक, तो के का परिवर्त हमारा एक पंक्ति आव्यूह जिसकी कोटि हमें मिल गई एक बाई तीन। ठीक, अगले बिंदु पे ध्यान देंगे। यदि ए एक विकर्ण आव्यूह है तो ध्यान देंगे ए परिवर्त ए के बराबर ही होता है। उदाहरण आपके सामने है। ए हमारा विकर्ण आव्यूह, याद होगा विकर्ण आव्यूह क्या होता है? विकर्ण की सारी की सारी जो अवयव हैं उसके अलावा जो अतिरिक्त अवयव होंगे वह सारे शून्य होने चाहिए। ठीक, देख सकते हैं ये हमारा विकर्ण आव्यूह है। इसका परिवर्त भी अगर हम करते हैं तो हम क्या पाएंगे? हमें पता है जो विकर्ण आव्यूह होता है वह एक वर्ग आव्यूह होता है, तो यानी यहाँ कोटि तो बराबर ही रही, तीन बाय तीन कोटि है, तो इसका परिवर्त करने पर भी हमें कोटि क्या मिली आव्यूह की? तीन बाय तीन ही मिली। और आप देखेंगे जो अवयव हैं वह भी उसी स्थान पर आए। तो हमारा जो अगर आव्यूह विकर्ण आव्यूह है तो उसका परिवर्त उसी आव्यूह के बराबर होता है। ठीक, आइए अब आगे चलें। अब हम देखेंगे आव्यूह के परिवर्त के कुछ गुणधर्म। इसके अंदर सबसे पहला आप क्या देखेंगे, हमारे पास उपयुक्त कोटि के किन्हीं आव्यूह ए तथा बी हैं। तो गुणधर्म हमारे पास क्या बतला रहे हैं? सबसे पहला ए का अगर हम परिवर्त निकालें और फिर से उस परिवर्त का फिर परिवर्त निकालें तो वह किसके बराबर होता है, जो हमने आव्यूह लिया था ए। ठीक, आइए इसे उदाहरण से समझें। के बराबर में हमने एक आव्यूह लिया, स्तंभ आव्यूह अभी हमने लिया था, इसका आपने परिवर्त भी निकाला था। क्या परिवर्त आया था? के टी बराबर में एक पंक्ति आव्यूह, एक, वर्गमूल तीन और दो। अब इस परिवर्त का फिर से परिवर्त निकालिए तो क्या आएगा वह? आप देख सकते हैं वापस आपको आव्यूह के ही मिल रहा है। तो सत्यापित हो गया हमारा पहला गुणधर्म।
के का परिवर्त और फिर से इसका अगर हम परिवर्त निकालते हैं तो हमारा किसके बराबर हो रहा है? आव्यूह के के ही। इसी प्रकार आप बाकी सारे गुणधर्म भी सत्यापित कर सकते हैं उचित उदाहरण लेकर। यह कार्य मैं आप पर छोड़ रही हूँ। आइए दूसरा गुणधर्म देखें। दूसरा गुणधर्म क्या बता रहा है आपको? आपके पास एक आव्यूह ए है। इस आव्यूह को आप किसी चर के से क्या कर रही हैं? गुणा कर रहे हैं, यानी आदिश से गुणा कर रहे हैं। और फिर इस आव्यूह को आप क्या निकाल रहे हैं? इस आव्यूह का परिवर्त। तो वह किसके बराबर होगा? वह बराबर होगा, यदि अगर आप पहले ए का परिवर्त निकालें और फिर उस परिवर्त को आप उस चर के से गुणा कर दें तो ये दोनों हमारे बराबर होंगे। तीसरा गुणधर्म क्या बतला रहा है देखेंगे। ए जमा बी, यानी पहले हमने क्या किया, दो आव्यूहों का योग और फिर उसका परिवर्त निकाला, तो वह किसके बराबर है? अगर हम दोनों आव्यूहों का पहले परिवर्त निकाल लें और बाद में योग कर दें तो वह बराबर होंगे। ठीक, करके देखिएगा। अब आखिरी गुणधर्म, ये हमारा गुणा के लिए है। ए और बी हमारे पास उपयुक्त कोटि के क्या हैं? आव्यूह। इन दोनों का हम क्या कर रहे हैं? गुणा, और गुणा करने के बाद इनका परिवर्त निकाल रहे हैं। तो ये किसके बराबर है? ये बराबर है, ध्यान देंगे, ये किसके बराबर है? बी के परिवर्त को और ए के परिवर्त को अगर हम गुणा करते हैं तो, ठीक, इसे हम रिवर्सल लॉ ऑफ ट्रांसपोज भी कहते हैं। आइए अब आगे बढ़ें। अब हम पढ़ेंगे सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह। अंग्रेजी में हम इसे सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिसेस कहते हैं। देखते हैं सबसे पहले सममित आव्यूह हमें क्या बताता है। सममित आव्यूह, एक वर्ग आव्यूह ए सममित आव्यूह कहलाता है यदि ए का परिवर्त ए के बराबर ही हो। समझ गए? यानी उसका जो परिवर्त है वह उसी के बराबर होगा, तो वह जो आव्यूह है वह क्या कहलाएगा? सममित आव्यूह। अर्थात आई व जे के संभव मानों के लिए हमारा जो ए आई जे है और ए जे आई है वह बराबर होना चाहिए। उदाहरण, ए आपके पास एक आव्यूह दिया हुआ है, ठीक, ये हमारा क्या है? सममित आव्यूह। इसे हम कैसे देखेंगे? इसका परिवर्त निकाल के। इसका परिवर्त निकालिए।
वर्ग आव्यूह है। सबसे पहले देखेंगे हमारा सममित आव्यूह के लिए वर्ग आव्यूह होना अनिवार्य है। ये वर्ग आव्यूह है तो यानी ये सममित आव्यूह हो सकता है। अब देखेंगे इसके अंदर अगर इसका परिवर्त निकालें तो पहली पंक्ति के जो भी अवयव हैं वे पहले स्तंभ के अवयव बन जाएंगे, यानी दो एक वर्गमूल तीन एक शून्य माइनस छः वर्गमूल तीन माइनस छः और तीन। आप कहेंगे ये तो हमारा पहले वाला ही आव्यूह आ रहा है, बिल्कुल सही। ये हमारा क्या मिल रहा है? आव्यूह ए के बराबर ही मिल रहा है। और यही हमारी परिभाषा कह रही है, अगर कोई आव्यूह उसी के परिवर्त के बराबर होता है तो वह आव्यूह हमारा सममित आव्यूह कहलाता है। ठीक, आइए अब देखें विषम सममित आव्यूह। अगर हमारे पास कोई वर्ग आव्यूह, फिर से वर्ग आव्यूह होना अनिवार्य है। हमारे पास कोई वर्ग आव्यूह है ए, वह विषम सममित कहलाता है यदि ए का जो परिवर्त है वह किसके बराबर हो? माइनस ए के, यानी ऋण ए के। ठीक, अर्थात आई तथा जे के हर संभव मानों के लिए ए जे आई किसके बराबर हो? ऋण ए आई जे के, यानी माइनस ए आई जे के। उदाहरण देख लेते हैं। आपके पास यहाँ आपको एक आव्यूह दिया हुआ है ए, इसका परिवर्त निकालते हैं। परिवर्त देखेंगे, शून्य तीन और नौ, माइनस तीन शून्य और एक, और आखिरी स्तंभ के अवयव क्या बने? माइनस नौ माइनस एक और शून्य, यही बने। ठीक, ध्यान से देखेंगे, गौर करेंगे। अगर परिवर्त में से मैं ऋण हर एक अवयव में से ऋण बाहर निकाल लूं, यानी उभयनिष्ठ ले लूं, माइनस बाहर निकाल लूं, तो आपको क्या मिलेगा? आपको यह जो आव्यूह आपने लिया था जिसका परिवर्त निकाला वही मिलेगा। देखेंगे क्या मिला, माइनस शून्य तीन नौ, माइनस तीन शून्य एक और माइनस नौ माइनस एक और शून्य, यही प्राप्त हो रहा है। और ये किसके बराबर है? ए के। तो हमारा क्या मिला? जो ए परिवर्त है वह बराबर है ऋण ए के। ठीक, इसे जब भी हमारा यह हमारा यानी कोई भी आव्यूह उसका जब हम परिवर्त निकालते हैं किसके बराबर होता है? ऋण ए के, तो उस आव्यूह को हम विषम सममित आव्यूह कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, कुछ बिंदुओं पे ध्यान देंगे। सबसे पहला, सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह दोनों वर्ग आव्यूह होते हैं। यह हमने परिभाषा में ही गौर किया कि दोनों वर्ग आव्यूह होने अनिवार्य हैं। दूसरे बिंदु पे देखेंगे, विषम सममित आव्यूह के जो विकर्ण अवयव हैं वे सारे के सारे शून्य होते हैं। एक उदाहरण देती हूं आपको। ये हमारा मान लेते हैं ये मेरा बी आव्यूह है, ध्यान से देख पाएंगे ये क्या है मेरा आव्यूह बी और ये एक विषम सममित आव्यूह है। इसका अगर आप परिवर्त निकालेंगे तो आप देख पाएंगे जो परिवर्त है वह ऋण बी के बराबर आ रहा है। वर्ग आव्यूह भी है। जो इसके ऋण, ये जो विकर्ण अवयव हैं वे सारे शून्य होते हैं। और ये कैसे आए देखेंगे। यदि आई और जे बराबर हैं, हम जानते हैं ये अवयव अगर हम व्यापक रूप में लिखें तो किस रूप में होते हैं, ए एक एक और ए दो दो। आई और जे बराबर होते हैं। तो जब जब हम आई और जे बराबर रखें तो आपको पता है ए आई आई बराबर किसके होना चाहिए, ऋण ए आई आई के। क्यों? क्योंकि हम ये मान के चल रहे हैं जो हमारा आव्यूह है वह क्या है, विषम सममित आव्यूह, तो इसके बराबर होना चाहिए। और इस समीकरण को हल करने पर आप पाएंगे जो हमारे सारे विकर्ण के अवयव हैं वे क्या है, सारे शून्य। ठीक, अब हम तीसरा बिंदु पे आते हैं। तीसरा बिंदु हमें क्या बतला रहा है, एक आव्यूह जो दोनों सममित तथा विषम सममित हो वह केवल कैसा आव्यूह होता है, शून्य आव्यूह। ठीक है, अब आखिरी बिंदु पे ध्यान दें। वास्तविक अवयवों वाले किसी वर्ग आव्यूह के लिए ए जमा ए का परिवर्त कैसा आव्यूह होता है, सममित आव्यूह होता है, और ए घटा ए का परिवर्त एक विषम सममित आव्यूह होता है। आइए इसे देखें। मान लेते हैं ए जमा ए परिवर्त हमारा बी, इसे हम नामांकित कर लेते हैं बी से। इसे सममित आव्यूह दर्शाने के लिए हमें क्या दिखाना होगा, बी का जो परिवर्त है वह किसके बराबर हो, बी के बराबर ही हो। ठीक, तो आइए देखें ए जमा ए का परिवर्त का अगर हम परिवर्त निकालें तो वे क्या आ रहा है, गुणधर्म देखेंगे जमा वाला, यानी हम इस प्रकार इसको लिख सकते हैं गुणधर्म के जरिए। और ये क्या आ गया? ए परिवर्त बराबर में ए परिवर्त जमा ए परिवर्त का परिवर्त, और फिर से हमारा गुणधर्म लगेगा, ये किसके बराबर हुआ? ए के। तो हमें क्या मिला? जहां से शुरुआत करी थी वही मिला आव्यूह, यानी ए परिवर्त जमा ए आव्यूह मिल रहा है। बी परिवर्त बराबर में बी बिल्कुल मिल रहा है। और ये हमें क्या बतला रहा है? ए जमा ए का परिवर्त क्या है? एक सममित आव्यूह है। इसी प्रकार आप ए घटा ए के परिवर्त को विषम सममित आव्यूह दिखा सकते हैं। आइए अब आगे बढ़ें। इस अगले बिंदु पे ध्यान देंगे। यदि ए और बी सममित आव्यूह है तो ये दिखाइए कि जो ए बी है, यानी ए को अगर हम बी से गुणा करते हैं तो वह भी एक सममित आव्यूह होगा यदि और केवल यदि ए बी बराबर है बी ए के। देखते हैं हमारे पास क्या दिया हुआ है। जो ए है वह सममित आव्यूह है और बी भी एक सममित आव्यूह है, तो यानी ए का परिवर्त ए के बराबर होगा और बी का परिवर्त भी बी के बराबर होगा। हमें क्या दर्शाना है और क्या देखना है? जो ए बी है वह सममित आव्यूह तभी होगा जब ए बी बराबर किसके होगा? बी ए के। तो देख लेते हैं, मान लेते हैं ए बी है बराबर किसके? बी ए के। तो ए बी का परिवर्त किसके बराबर हुआ? ध्यान देंगे, गुणधर्म याद होगा आपको, रिवर्सल लॉ ऑफ ट्रांसपोज जो बताया था आपको, बी परिवर्त गुणा में ए परिवर्त के। और आपको क्या दिया हुआ है? ए परिवर्त ए के बराबर, बी परिवर्त बी के बराबर। तो मान रख दें, तो यानी किसके बराबर हो गया ये? बी ए के। और अभी हमने आपको बताया, हमने क्या माना? ए बी बराबर है बी ए के, तो यानी बी ए की जगह हम ए बी लिख सकते हैं। तो हमें क्या मिला? ए बी का परिवर्त किसके बराबर? ए बी के ही। और यह हमें दर्शा रहा है कि ए बी क्या है? सममित आव्यूह। ठीक, और ये कब हमारा संभव हो पाया? जब हमारे पास ए बी बराबर बी ए है। ठीक, अब अगला बिंदु देखेंगे। इस आखिरी बिंदु में क्या दिया हुआ है? किसी वर्ग आव्यूह को एक सममित तथा एक विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में हम व्यक्त कर सकते हैं। यह एक प्रमेय है। इसको हम एक उदाहरण के जरिए देखते हैं। आइए उदाहरण देखें आगे। आव्यूह ए हमें दिया हुआ है और इस आव्यूह को हमें एक सममित आव्यूह तथा विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में व्यक्त करना है। ठीक, तो सबसे पहले हम लिख सकते हैं इसका परिवर्त। परिवर्त हमें आगे महत्व देगा, देखेंगे आगे कैसे। ए परिवर्त हमने इसका ज्ञात किया, वर्ग आव्यूह है तो कोटि बराबर रहेगी और जो पंक्तियां हैं वे स्तंभ में बन जाएंगी। जैसे तीन पाँच जो पंक्ति है वह स्तंभ बन गया पहले तीन और पाँच, एक माइनस एक, एक माइनस एक। ठीक, अब मान लीजिए जो ए है हम इस प्रकार इसे लिख सकते हैं। अगर आप इसको हल करेंगे तो आप पाएंगे ये किसके बराबर है, ए के ही। और ध्यान देंगे ये किसके योगफल के बराबर है, दो आव्यूह और दो खास आव्यूह। अगर हम इसको यानी ए जमा ए परिवर्त को अगर हम एक बटे दो से गुणा करें तो यह जो हमारा आव्यूह है इसे अगर हम पी आव्यूह कहें तो आप देखेंगे ये पी आव्यूह हमारा एक सममित आव्यूह है। हम पहले ही देख चुके हैं ए जमा ए परिवर्त ये हमारा सममित आव्यूह है, तो इसके साथ अगर हम कोई अचर गुणा करते हैं तो वह भी एक सममित आव्यूह मिलेगा हमें। ठीक, अब दूसरा आव्यूह ए घटा ए का परिवर्त, इसे हमने अचर एक बटे दो से गुणा किया, ये हमारा आव्यूह क्यू, और देखेंगे ये जो क्यू आव्यूह है वह हमारा विषम सममित आव्यूह है। अब इसी प्रकार पी और क्यू का मान निकाल लें। ए हमें दिया हुआ है, ए हमने जो ए परिवर्त है वह भी हमने ज्ञात कर लिया, तो आइए पी निकालें। देखेंगे पी हमने क्या माना, ए जमा ए का परिवर्त, और इस पूरे आव्यूह को हमने एक बटे दो से गुणा किया। ए हमारा आव्यूह यही था, तीन पाँच एक और माइनस एक, हमने इसका परिवर्त भी निकाला था और इन दोनों को हमने जमा किया। जमा करने पर आप देखेंगे हमारे पास क्या अब जो अवयव है वह क्या मिले, संगत अवयव को जमा करेंगे, तीन जमा तीन बने छः, पाँच जमा एक बने छः, एक जमा पाँच बने छः, माइनस एक जमा माइनस एक बने माइनस का दो, और इस पूरे आव्यूह को हमें एक बटे दो से गुणा करना है। तो यानी सारे के सारे जो अवयव हैं वह एक बटे दो से गुणा कर देंगे हम उनको, तो हमें पी आव्यूह क्या प्राप्त हुआ, इसके अवयव हैं तीन, तीन, तीन और माइनस एक।
ध्यान देंगे, ये जो हमें P आव्यूह प्राप्त हुआ है वह एक सममित आव्यूह है। आप इसका परिवर्त निकाल सकते हैं और परिवर्त निकाल के देखेंगे हमें P ही मिल रहा है। P जो है हमारा एक सममित आव्यूह। ठीक, आइए अब आगे बढ़े, देखेंगे Q। ये हमने क्या माना था, A घटा A का परिवर्त, और इसको हमने गुणा किया एक बटे दो से। उसी प्रकार जैसे हमने P के लिए ज्ञात किया, ये हमारा क्या है, A आव्यूह, हमने घटाए एक परिवर्त आव्यूह। क्या मिला संगत अवयवों को घटाने पर? तीन में से तीन घटाएंगे शून्य, पांच में से एक चार, एक में से पांच घटाएंगे तो हमें क्या मिला, ऋण चार, और माइनस एक में से घटा रहे हैं माइनस एक को ही, तो हमें क्या मिला, शून्य। ठीक, हमारा याद करेंगे बिंदु, टिप्पणी हमने दी थी जो हमारे विकर्ण के अवयव हैं वे क्या होने चाहिए विषम सममित आव्यूह में, शून्य मिल रहे हैं। अब इस पूरे आव्यूह को हमने क्या करना है, एक बटे दो से गुणा, यानी हर एक अवयव एक बटे दो से गुणा हो जाएगा, और करने पर हमें क्या मिला, हमें एक नया आव्यूह मिला जिसे हमने नामांकित किया Q से, और इसके अवयव हमें मिले शून्य, दो, माइनस दो और शून्य। इसका परिवर्त निकालेंगे और आप पाएंगे जो Q परिवर्त है वह ऋण Q के बराबर है। देख भी सकते हैं, स्पष्ट तो दिख रहा है। तो यानी Q हमारा जो आव्यूह है वह कैसा आव्यूह है, विषम सममित आव्यूह। ठीक, तो यानी हम जो आव्यूह A लिया था उसे हम किस रूप में व्यक्त कर सकते हैं, P जमा Q में। इसी प्रकार और देख सकते हैं यही हमारा A आव्यूह मिल रहा है। तो यानी हमने क्या दर्शाया, हमने आव्यूह A को एक सममित आव्यूह तथा एक विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में व्यक्त किया। ठीक, आइए अब आगे बढ़ें। अब हम पढ़ेंगे व्युत्क्रमणीय आव्यूह, यानी कब हम किसी आव्यूह का प्रतिलोम निकाल सकते हैं या फिर व्युत्क्रम निकाल सकते हैं। यदि A हमारे पास एक आव्यूह है m कोटि का, एक वर्ग आव्यूह है, ध्यान देंगे सिर्फ हमने m कोटि बोली है यानी m बाई एन कोटि है, और यदि B एक अन्य वर्ग आव्यूह है जिसका अस्तित्व इस प्रकार है कि A गुणा B बराबर है B गुणा A के, और वह हमें एक तत्समक आव्यूह प्राप्त करवा रहा है, यानी ए बी बराबर बी ए बराबर आई। आई क्या है, तत्समक आव्यूह उपयुक्त कोटि का। ठीक, तो बी को आव्यूह ए का व्युत्क्रम कहते हैं। और इसे हम किस प्रकार निरूपित करते हैं? ए के प्रतिलोम के रूप में। ठीक, ऐसी दशा में आव्यूह ए जो है वह हमारा क्या कहलाता है? व्युत्क्रमणीय कहलाता है। उदाहरण आपके सामने है। हमने एक आव्यूह ए और दूसरा आव्यूह बी लिया। ठीक, ए और बी यानी ए को बी से गुणा करते हैं और बी को ए से गुणा करते हैं। गुणा करना तो अब आपको आता ही है, हमने पढ़ रखा है। तो ए को जब हम बी से गुणा करेंगे तो आप पाएंगे आपके पास क्या मिल रहा है? तत्समक आव्यूह। तत्समक आव्यूह आप जानते हैं, वर्ग आव्यूह जिसके जो विकर्ण हैं वे क्या होने चाहिए? समान अचर, और वे समान अचर भी क्या होने चाहिए? एक। ठीक, वही हमें मिल रहा है। उपयुक्त कोटि का हमें पता है दो बाय दो कोटि का ही होना चाहिए, बराबर है। अब बी ए, बी ए भी आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको क्या मिल रहा है, वह भी एक तत्समक आव्यूह मिल रहा है। ए बी बराबर बी ए हुआ और वह किसके बराबर हुआ? तत्समक आव्यूह के। यही हमें परिभाषा कह रही है। यानी जो हमारा बी आव्यूह है वह क्या हुआ? आव्यूह ए का व्युत्क्रम। ठीक, और जो ए आव्यूह है वह क्या हुआ? व्युत्क्रमणीय। तो सवाल उठता है, आप कहेंगे क्या मैं ए को बी का व्युत्क्रम नहीं कह सकता या कह सकती? बिल्कुल कह सकते हैं। यदि बी ए का व्युत्क्रम है तो ए बी का व्युत्क्रम बना। ठीक, आगे देखेंगे, ध्यान देंगे इस टिप्पणी में सबसे पहले बिंदु में किसी आयताकार आव्यूह का व्युत्क्रम नहीं होता है, क्योंकि गुणनफल ए बी तथा बी ए के परिभाषित होने के लिए समान कोटि का होना आवश्यक है। किसकी? ए आव्यूह और बी आव्यूह का। तो वही हमने इस पहले बिंदु में पढ़ा। दूसरे बिंदु में ये हम देख चुके हैं, प्रश्न उठाया था हमने, यदि बी आव्यूह आव्यूह ए का व्युत्क्रम है तो ए आव्यूह बी का व्युत्क्रम कहलाता है। ठीक, तीसरे बिंदु में देखेंगे, किसी वर्ग आव्यूह का व्युत्क्रम आव्यूह यदि उसका अस्तित्व है, यानी अगर वह है, मिल पा रहा है, तो वह एक अद्वितीय होता है। अद्वितीय यानी यूनिक। ठीक, आखिरी बिंदु देखेंगे। यदि ए तथा बी समान कोटि के व्युत्क्रमणीय आव्यूह हैं, यानी इनके व्युत्क्रम अस्तित्व में हैं, तो ए बी का जो व्युत्क्रम है वह किसके बराबर होगा? अगर मैं बी का व्युत्क्रम और ए का व्युत्क्रम इन दोनों को गुणा कर दूं, यानी ए बी का प्रतिलोम बराबर है बी प्रतिलोम ए प्रतिलोम के। ठीक, आइए अब आगे बढ़े। इस सत्र में अब हम पढ़ेंगे आव्यूह पर प्रारंभिक संक्रियाएं। किसी आव्यूह पर हम छह प्रकार की संक्रियाएं यानी रूपांतरण कर सकते हैं, जिसमें से तीन स्तंभों और तीन पंक्तियों पर होती हैं। वे क्या होती हैं? सबसे पहले किसी दो पंक्तियों या दो स्तंभों पर परस्पर विनिमय, यानी दो पंक्तियों को अगर हम बदल दें, इसको हम प्रतीकात्मक रूप में इस प्रकार लिखते हैं। ये प्रतीक हमारा पंक्ति के लिए है, आप स्तंभों के लिए भी लिख सकते हैं। स्तंभों के लिए हम ये प्रतीक का इस्तेमाल करते हैं। ठीक, अगली हमारी जो संक्रिया है वह क्या बतला रही है? किसी पंक्ति या फिर स्तंभ के अवयवों को एक शून्यतर संख्या से गुणन करना। ध्यान रखेंगे हम कैसी संख्या से गुणा कर रहे हैं, शून्यतर, जो कि शून्य ना हो। प्रतीकात्मक रूप में हम इस प्रकार लिखेंगे, यानी हमने कौन सी पंक्ति क्या करा, किस संख्या से गुणा करी, तो उसके सारे जो अवयव होंगे उस संख्या से हम क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। उदाहरण भी लेंगे। अब आखिरी संक्रिया देखेंगे। किसी पंक्ति अथवा सम, जो हमारा स्तंभ है इसके अवयवों में किसी अन्य पंक्ति अथवा स्तंभ के संगत अवयवों को किसी शून्यतर संख्या से गुणा करके जोड़ना। प्रतीकात्मक रूप से आप इसे बेहतर समझ पाएंगे। हमने क्या किया, कोई भी पंक्ति ली, ठीक, उस पंक्ति में हमने दूसरी पंक्ति के अंदर कुछ संख्या को गुणा कर कर फिर जोड़ा, और कैसे हमने अवयव लिए, संगत अवयव लेंगे, तो हमारा क्या मिलेगा, एक नए अवयव हमें प्राप्त होंगे। तो आइए इस पर एक उदाहरण लें।
इस उदाहरण में हमें आव्यूह ए का रूपांतरण करना है इन दो संक्रियाओं द्वारा। सबसे पहली संक्रिया आप देखेंगे, हमारे पास क्या है, पंक्ति एक को हमने पंक्ति दो से विनिमय करना है यानी बदलना है। तो हमें जो एक नया आव्यूह मिलेगा ए वन, वह क्या मिला आप देख सकते हैं, ये हमारी पहली पंक्ति है, ये हमारी दूसरी पंक्ति, इसको हमने बदल दिया। तो हमारी जो पहली पंक्ति के जो अवयव हैं वे दूसरी ए वन के दूसरी पंक्ति के अवयव बन जाएंगे। और इसी प्रकार जो हमारे दूसरी पंक्ति के अवयव हैं वह पहली पंक्ति के अवयव बन जाएंगे। किस आव्यूह के? आव्यूह ए वन के। आइए अब देखिए दूसरी संक्रिया। इस संक्रिया में आपको रूपांतरण किसके अंदर करना है? पंक्ति एक में। पंक्ति एक को आप जमा करेंगे किससे? पंक्ति तीन के अवयवों से, और वो भी कैसे? जब हम उन सबको दो से गुणा कर दें। तो सबसे पहले आप देखेंगे ये जो हमारा पंक्ति तीन है, इसके सारे अवयवों को हम क्या करें? दो से गुणा कर दें। क्या मिलेगा हमें दो से गुणा करने पर? दो, दस और ऋण चार। ठीक, इसके बाद हमने ये जो सारी संख्याएं हैं इसको किससे जमा करना है? इसके संगत अवयव किसके? पंक्ति एक के। दो जमा एक क्या मिला? तीन। आ गया हमारा तीन। इसी प्रकार दस जमा दो कितना मिला? बारह, देख सकते हैं। और माइनस चार जमा में पाँच कितना मिला? एक। तो इस प्रकार हमने आव्यूह ए का रूपांतरण किया दी हुई संक्रियाओं द्वारा। आइए अब एक और महत्वपूर्ण विषय देखें, प्रारंभिक संक्रियाओं द्वारा एक आव्यूह का व्युत्क्रम निकालना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर हमें क्या बता रहा है? यदि ए एक ऐसा आव्यूह है जिसका व्युत्क्रम का अस्तित्व है तो प्रारंभिक पंक्तियों संक्रियाओं के प्रयोग द्वारा हम ये ज्ञात कर सकते हैं। और ज्ञात करने के लिए हम ए बराबर आई ए लेंगे, जहां ये जो आई है वह एक तत्समक आव्यूह है। यह लिखेंगे और पंक्ति संक्रियाएं लगाएंगे। किस पर? इसी पर, ए बराबर आई ए पर, और तब तक लगाएंगे जब तक हमें ये नहीं मिल जाता, यानी आई बराबर बी ए। तो हमें एक नया आव्यूह मिला बी, और ये जो बी आव्यूह है वह क्या कहलाता है? ए आव्यूह का व्युत्क्रम। ध्यान देंगे, हम एक बारी में सिर्फ पंक्ति संक्रियाएं या फिर स्तंभ संक्रियाएं ही लगा सकते हैं। पंक्ति और स्तंभ संक्रिया एक साथ नहीं लगा सकते, या तो हम सारी की सारी पंक्ति संक्रियाएं लगाएंगे या फिर स्तंभ संक्रियाएं लगाएंगे। अगर आप स्तंभ संक्रियाएं लगा रहे हैं तो आप क्या लिखेंगे? ए बराबर में ए आई।
और इसके अंदर स्तंभ संक्रियाएं तब तक लगाएंगे जब तक आपको क्या नहीं मिल जाता, आई बराबर में ए बी। तो ये जो हमें नया बी आव्यूह मिल रहा है वह क्या है, व्युत्क्रम है ए का। आइए इस पे एक उदाहरण देखें। उदाहरण में प्रारंभिक संक्रियाओं का इस्तेमाल करते हुए आपको ए आव्यूह का क्या निकालना है, व्युत्क्रम निकालना है। अब हम क्या निकाल रहे हैं, व्युत्क्रम। तो हम इसके अंदर पंक्ति संक्रियाएं निकाल रहे हैं, यानी उसका इस्तेमाल करके। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, ए बराबर में आई ए, ठीक। तो वही हमने लिख लिया, ए बराबर में आई ए। अब जो भी हम संक्रिया लगाएंगे वह इस आव्यूह जो बाएं हाथ पर है और इस तत्समक आव्यूह जो आपके दाएं हाथ पर है उसके अंदर वही सेम यानी वही समान हम क्या लगाएंगे, अपनी संक्रिया। देखेंगे सबसे पहले हमें इस आव्यूह को क्या बनाना है, कब तक हमें अपनी संक्रियाएं लगानी है, जब तक हम इस रूप में ना आ जाएं, ठीक। यानी हमने इस आव्यूह ए को क्या बनाना है, तत्समक आव्यूह। तो तत्समक आव्यूह बनाने के लिए ये आव्यूह जो ये आपका अवयव है दो, इसको क्या बनाना है, एक। यानी अगर मैं इस पहली पंक्ति को दो से भाग कर दूं तो हमारा ये पहला स्थान पे जो अवयव है वह एक बन जाएगा। तो हमने संक्रिया ली आर वन, क्या करा हमने, पहली पंक्ति को एक बटे दो से गुणा कर दिया, यानी हमने दो से भाग किया। तो हमें क्या मिला, एक शून्य माइनस एक बटे दो, ये मिला मिली हमें अवयव पहली पंक्ति के। और बाकी जो अवयव है वे हमारे क्या रहेंगे, समान ही रहेंगे। क्यों? क्योंकि हमने उसमें कोई भी रूपांतरण नहीं किया। देख सकते हैं हमारा जो तत्समक आव्यूह था उसमें भी हमने बदलाव किए, तो हमें बदलाव करने पर क्या मिला, एक बटा दो, शून्य और शून्य, क्योंकि हमने पहली पंक्ति को क्या किया, दो से भाग किया, या फिर हम कह सकते हैं एक बटे दो से गुणा किया, ठीक। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, पांच की जगह हमें क्या बनाना है, शून्य, और हम इस पूरे को बदलेंगे किस रूप में, तब तक हम अपनी संक्रियाएं लगाएंगे जब तक हम यह रूप प्राप्त न कर लें। जैसे कि अब इस आगे आप देख सकते हैं। देखेंगे हमने इसको शून्य बनाया। शून्य बनाने के लिए क्या करेंगे, हमने पंक्ति दो में क्या किया, पंक्ति दो को हमने पंक्ति एक में जब हम पांच गुणा करते हैं और दोनों को हम क्या करें, घटाएं, तो हमें यहाँ शून्य मिलेगा, ठीक। इसी प्रकार रूपांतरण करते हुए आप देखेंगे कि अंत में हम किस रूप में आ गए, I बराबर बी ए।
जहां हमें एक बी, एक क्या मिल रहा है, नया आव्यूह, और यह भी आव्यूह हमारा क्या है, व्युत्क्रम, किसका, ए का, जो कि आप इधर देख सकते हैं। निरूपण हमने इसी प्रकार किया, ए का प्रतिलोम बराबर में आव्यूह। ठीक, ध्यान देंगे, कई सारी संक्रियाएं लगाते हुए अगर हमारे पास बाएं हाथ पर कोई भी पंक्ति या कोई भी हमारा जो स्तंभ है उसके सारे अवयव शून्य हो जाएं तो उस आव्यूह का व्युत्क्रम नहीं होता। ठीक, तो आशा करते हैं इस सत्र में आपको आनंद आया होगा, समझ आया होगा। धन्यवाद।